जय हिंद सभी प्यारे विद्यार्थियों को, मैं SANJEEV SINGH आप सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने youtube channel EXAMEXPLORERS पर। तो देखिए, आज आप लोग का टॉपिक जो है उस टॉपिक का नाम है ऑर्डर RANKING, क्रम व्यवस्था। इसके पहले आप लोग क्या पढ़े थे? इसके पहले आप लोग पढ़े थे डिस्टेंस एंड डायरेक्शन, दिशा और दूरी। ठीक है, इस टॉपिक को हम कंप्लीट कर चुके हैं और इसके बाद देखिए जो आज आपका नया टॉपिक शुरू हुआ है ऑर्डर RANKING. जैसे अगर आपसे कोई कह दे, मान लीजिए जैसे अगर आपसे कोई कह दे कि एक पंक्ति है, उस पंक्ति में कुल 20 बच्चे बैठे हैं, एक पंक्ति है उसमें कुल 20 बच्चे बैठे हैं। छोटा सा एग्जांपल मैं आपको दे रहा हूं, बाकी चीजें आपको मैं समझाऊंगा। एक पंक्ति है, उस पंक्ति में कुल 20 बच्चे बैठे हैं और प्रारंभ से उसमें एक लड़का है बैठा जिसका नाम है अमन। एक लड़का है जो प्रारंभ से अमन, अमन का स्थान प्रारंभ से सातवां है, तो बताइए अमन का स्थान अंत से कितना होगा? इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसमें। ठीक है, तो पांच छह टाइप के सवाल आते हैं, आपको मैं बारी बारी से हर एक टाइप को बताऊंगा। तो चलिए इसमें देखिए ध्यान से, दो तीन शब्द होते हैं जो बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। जैसे देखिए, एक होता है दाएं से बाएं, दाएं से बाएं, एक होता है ऊपर से नीचे, एक होता है आरंभ से अंत, आरंभ से अंत। ठीक है, इन तीन शब्दों का प्रयोग किया जाता है। जैसे अगर कोई कह दे आपसे, एकदम आराम आराम से समझिएगा, कोई जल्दबाजी नहीं है, छोटा सा चैप्टर है, दो से तीन लेक्चर में ये चैप्टर आपका फिनिश हो जाएगा, तो बस सीखते रहिए और समझते रहिए। जैसे अगर आपसे कोई कह दे कि एक पंक्ति में दाएं से विवेक का स्थान अट्ठाईसवां है, तो बताइए बाएं से उसका स्थान कितना होगा। या अगर आपसे कोई कह दे बताइए एक पुस्तकों की एक बड, क्या बोलते हैं उसको, बंडल बोलते हैं ना, पुस्तकों की एक गट्ठर या बंडल रखी गई है जिसमें से रीजनिंग की बुक ऊपर से तीसरा है, तो बचाइए बताइए नीचे से कितना होगा यदि कुल बुकों की संख्या आपके दस हो। अगर मान लीजिए आपसे कोई कह दे कि एक कतार में सौ लोग बैठे हैं और उसमें कहा जाए कि उसमें सुमन का स्थान प्रारंभ से अट्ठाईसवां है, तो बताइए अंत से उसी पंक्ति में सुमन का स्थान कितना होगा। तो इस तरह से देखेंगे आप इन तीनों शब्दों का प्रयोग दाएं से बाएं, ऊपर से नीचे और आरंभ से अंत का प्रयोग किया जाता है। इसके लिए एक बड़ा इंपॉर्टेंट एक फार्मूला है, आइए उस फार्मूले को आपको हम दिखाते हैं। यहां पर इस फार्मूले का नाम है, क्या लिखेंगे आप इसको, कुल। कुल बराबर होता है एक जगह से स्थान, एक जगह से स्थान प्लस दूसरे जगह से स्थान माइनस वन। ये लिखा है एक जगह से स्थान प्लस दूसरे जगह से स्थान माइनस वन, ये कुल का फार्मूला होता है। टोटल इज इक्वल टू यही होता है, ठीक है। इस फार्मूले को आप लोग ध्यान दीजिएगा। अब मैं आपके सामने एक क्वेश्चन लिख रहा हूं, उस क्वेश्चन को बताइए इसका आंसर क्या होगा। ये पहला क्वेश्चन मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूं। अगर कहा जाए एक पंक्ति में, एक पंक्ति में कुल 40 लोग हैं, एक पंक्ति में कुल 40 लोग हैं, यदि यदि विजय का स्थान, यदि विजय का स्थान प्रारंभ से तेरहवां है तो अंत से उसका स्थान क्या होगा, उसका स्थान क्या होगा। ये क्वेश्चन है आपका और इस क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है। ये पहला क्वेश्चन है, लिखा है एक पंक्ति में कुल 40 लोग हैं, यदि विजय का स्थान प्रारंभ से तेरहवां है तो अंत से उसका स्थान क्या होगा। चलिए ध्यान से देखिएगा और चीजों को समझिए। भाई लिखा है कि कुल कितने लोग हैं, कुल 40 लोग हैं। एक जगह से स्थान कितना दिया है भाई, कह रहा प्रारंभ से कितना है, तेरहवां है, तो हमने मान लिया कि अंत से उसका स्थान यक्स होगा। एक जगह से स्थान तेरहवां है, दूसरे जगह से पूछा है मुझे नहीं मालूम है, हमने यक्स लिख दिया, माइनस वन कर दिया। चलिए अब इसको सॉल्व करिएगा। फोर्टी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा भाई, यहां पर देखिएगा अगर थर्टीन में से मैं अगर वन माइनस कर दूं तो यहां क्या बचेगा, ट्वेल्व हो जाएगा प्लस यक्स, और अगर यक्स इज इक्वल टू मैं निकालना चाहूं तो फोर्टीन में से अगर मैं ट्वेल्व को घटा दूं तो कितना आएगा, ट्वेंटी एट आएगा। क्या आएगा आपके सवाल का आंसर, आपके सवाल का आंसर क्या हो जाएगा भाई, ट्वेंटी एट हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चन आपके दिए जाते हैं ऑर्डर एंड RANKING में, क्रम और व्यवस्था में इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो हम उम्मीद करते हैं कि इस चीज को आप लोग समझ गए होंगे। ठीक है, एक जगह से स्थान प्लस दूसरे जगह से स्थान माइनस वन, ये इंपॉर्टेंट फार्मूला है, इस फार्मूले को आप लोग रट लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। जैसे मान लीजिए दूसरा क्वेश्चन आपके सामने दे दिया जाए, दूसरा क्वेश्चन आपके सामने दे दिया जाए, पुस्तकों की एक बंडल में, पुस्तकों की एक बंडल में गणित की बुक, गणित की पुस्तक ऊपर से, गणित की पुस्तक ऊपर से 19वें स्थान पर है, 19वें स्थान पर, और नीचे से, और नीचे से सातवें स्थान पर है, और नीचे से सातवें स्थान पर है। तो बंडल में पुस्तकों की संख्या बताइए। तो बंडल में पुस्तकों की संख्या बताइए कि बंडल में कुल कितने पुस्तक होंगे। आपसे ये पूछा जा रहा है कि भाई मान लीजिए क्या है, एक मान लीजिए बंडल है और बंडल भाई किताबों का मान लीजिए एक बंडल है, ठीक है, इस तरह से होगा, इस तरह से किताबों की एक बंडल है, तरह तरह की यहाँ पर बुकें रखी गई हैं, तरह तरह की क्या रखी गई है, किताबें रखी गई हैं यहाँ पर। और इसमें कह रहा है कि जो मैथ की बुक है वो ऊपर से कितना है, इतना है, और नीचे से इतना है, तो बताइए इस बंडल में टोटल कितने बुकें होंगी। आपसे यही पूछा जा रहा है। चलिए क्वेश्चन का आंसर कैसे देंगे आप, ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आपको पता है कि कुल बराबर क्या होता है भाई, कुल बराबर होता है एक जगह से स्थान प्लस दूसरे जगह से स्थान माइनस वन। ये फार्मूला है आपका। टोटल इज इक्वल टू होता है एक जगह से स्थान प्लस दूसरे जगह से स्थान माइनस वन होता है। आइए भाई, एक जगह से अगर स्थान में कहूं तो क्या दिया था, एक जगह से स्थान दिया है कितना, उन्नीसवां दिया है, और अगर दूसरे जगह से देखें तो कितना दिया है आपका, सातवां दिया है, माइनस वन दिया है। सॉल्व कर दीजिए इसको, उन्नीस में से, सॉरी यहां पर देखिए सात में से अगर एक हम कम कर दें तो बचेगा छह, और उन्नीस छह कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। तो कुल पुस्तकों की जो बंडल थी उस बंडल में देखा जाए तो मेरे पास कुल पच्चीस पुस्तक होंगे, मेरे पास कुल पच्चीस पुस्तक होंगे। क्या ये बात आप लोगों को समझ में आ रहा है? इस फार्मूला पर देखिए यही क्वेश्चन लगते हैं, इस फार्मूला पर देखा जाए तो यही क्वेश्चन लगते हैं। टाइप फर्स्ट आपका चल रहा है।
चलिए हो जाएगा सबका। चलिए इस तरह के क्वेश्चन आप लगा लेंगे। आइए एक आध क्वेश्चन आपको हम और करवाते हैं, एक आध क्वेश्चन आपको हम और करवाते हैं। जैसे तीसरा क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन दिया जाए, क्वेश्चन अगर आपके सामने दिया जाए कि एक विद्यालय में, एक विद्यालय में, एक विद्यालय में 35 छात्र परीक्षा में पास हुए, एक विद्यालय में 35 छात्र परीक्षा में पास हुए, कॉमा 15 छात्र, 15 छात्र परीक्षा में फेल हुए और, और 5 छात्र अनुपस्थित रहे, 5 छात्र अनुपस्थित रहे, अनुपस्थित रहे, तो विद्यालय में, विद्यालय में कुल छात्रों की संख्या बताइए। तो विद्यालय में कुल छात्रों की संख्या बताइए। ध्यान से देखिएगा आप क्या करेंगे। यहां पर आपको पता होना चाहिए कि एक जब विद्यालय में पेपर होता है तो वहां पर देखा जाए तो कुछ छात्र क्या होते हैं, पास होते हैं। भाई अगर मान लीजिए आपके जीवन में आप भाई पढ़ाई कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है पेपर ऊपर तो आप दिए ही होंगे। अगर मान लीजिए आपका कोई विद्यालय है या कोई क्लासरूम है तो जब पेपर होता है तो वहां पर कुछ लोग पास होते हैं, कुछ लोग फेल होते हैं और EXAM के दिन देखेंगे कुछ लोग अनुपस्थित भी रहते हैं। कुछ दिन कुछ लोग क्या रहते हैं, अनुपस्थित भी रहते हैं। तो आप कहेंगे कि मेरे क्लास में जब पेपर हुआ था तो कुछ लोग पास हुए थे, कुछ लोग फेल हुए थे और कुछ लोग क्या हुए थे, अनुपस्थित हुए थे।
मतलब परीक्षा का नाम सुनकर आए ही नहीं थे। तो अगर कुल संख्या पूछा जाए तो आप क्या बताएंगे? पास हुए छात्र प्लस फेल हुए छात्र प्लस परीक्षा में उपस्थित ना होने वाले छात्र, क्योंकि उपस्थित भले नहीं हुए हैं लेकिन आपके विद्यालय के ही तो क्या है, विद्यालय के ही तो भाई भाग हैं, छात्र हैं। तो आप क्या करेंगे, टोटल यहां से निकाल लेंगे। क्या निकालेंगे? टोटल यहां से निकाल लेंगे। जोड़ दीजिए भाई, पास कै लोग हुए थे? आप कहेंगे 35 लोग पास हुए थे। फेल कै लोग हुए थे? 15 लोग फेल हुए थे। और अगर हम सॉरी हाँ फेल हुए थे, और अगर अनुपस्थित की बात करें तो 5 लोग अनुपस्थित हुए थे। इनको अगर जोड़ा जाए तो 35 और 15 50 हो जाएगा, 50 और 5 कितना हो जाएगा मेरे भाई, 55 हो जाएगा। तो मैं कहूंगा टोटल देखा जाए तो उस विद्यालय में कुल 55 लोग एडमिशन लिए होंगे। मतलब छात्रों की अगर कुल संख्या की बात की जाए तो कुल 55 छात्र रहे होंगे। ठीक है, ये सारी चीजें हम उम्मीद करते हैं कि आपके समझ में आ गया होगा। चलिए, अगर ये बात आप समझ लिए हो और अच्छे से नोट कर लिए हो तो बताइए, फिर आगे बढ़ते हैं आपके इसी कड़ी में आगे क्वेश्चन को लेकर। तो ये आप जो पढ़े थे टाइप फर्स्ट था आपका, टाइप फर्स्ट में इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग इस सवाल का आंसर बड़े आराम से दे लेंगे। चलिए अब हम टाइप को चेंज कर रहे हैं और उस टाइप में देखिए क्या फार्मूला यूज होता है। टाइप टू है आपका, ये ये आपका टाइप टू है। और ध्यान दीजिएगा टाइप टू क्या है। अभी तक आप देखे थे कि कोई एक पंक्ति था, अभी तक क्या पढ़ रहे थे कि कोई एक पंक्ति है, इसको अगर हम प्रारंभ मान लें और इसको अगर अंत मान लें तो आप क्या करते थे कि भाई प्रारंभ से इतने छात्र हैं इस नंबर पर, अंत से देखा जाए तो इतने छात्र हैं। तो बताइएगा, सॉरी अभी तक हम लोग क्या करते थे, ध्यान से देखिए, तो हम दूसरा बताने लगे आपको। अभी तक हम लोग क्या कर रहे थे कि एक पंक्ति है, इस पंक्ति में देखा जाए तो ये प्रारंभ कहलाएगा, ये अंत कहलाएगा। और यहां पर मान लीजिए कोई बैठा है बीच में, हमें नहीं मालूम है किस नंबर पे है, और अगर आपसे कोई कह दे कि एक पंक्ति में कुल 25 लोग बैठे हैं, एक पंक्ति में टोटल 25 लोग बैठे हैं और प्रारंभ से देखा जाए तो इसका स्थान कितना है, तेरहवां है, तो अंत से कितना होगा आप बता लेते थे, क्योंकि आपको पता है कि टोटल इक्वल टू क्या होता है, एक जगह से स्थान प्लस दूसरे जगह से स्थान माइनस वन, ये आपका फार्मूला था। लेकिन अब मान लीजिए इसी पंक्ति में, इसी पंक्ति में क्या किया जाए, दो लोगों को बैठा दिया जाए कि भाई चलिए ये आपका प्रारंभ हो गया, ये आपका अंत हो गया। बात समझिए एकदम ईमानदारी के साथ। अब क्या हुआ कि एक पंक्ति है, इस पंक्ति में देखा जाए तो दो लोग हैं, एक प्रारंभ तो अंत तो आपको पता ही है। अगर मैं कह दूं कि प्रारंभ से, प्रारंभ से आशुतोष का स्थान सत्रहवां है, अंत से रजनीश का स्थान अंध से रजनीश का स्थान तेरहवां है और उनका स्थान यदि स्थानांतरण कर दिया जाए, मतलब आशुतोष चले जाएं रजनीश के स्थान पर, रजनीश चले जाएं आशुतोष के स्थान पर, तो प्रारंभ से आशुतोष अब 25वें स्थान पर हो जाएंगे। तो बताइए उस पंक्ति में टोटल कितने लोग होंगे, या पूछा जाए कि इनके बीच में कितने लोग होंगे, तमाम तरह के क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। तो चलिए इसका ये टाइप है, इस तरह से आप लगाएंगे। बाकी अब हम आते हैं क्वेश्चन पर, तो क्वेश्चन आपको समझाएंगे। उसके पहले आप पहले फार्मूले को समझिए कि फार्मूला क्या यूज होता है इसमें, ठीक है। आइए फार्मूला देखिएगा। इसका फार्मूला होता है कुल बराबर एक जगह से स्थान प्लस दूसरे जगह से स्थान प्लस मध्य में उपस्थित लोग, मध्य में उपस्थित लोग, ये आपका होता है टोटल। ये क्या होता है भाई? ये होता है कुल निकालने का फार्मूला। कुल बराबर क्या होता है? एक जगह से स्थान प्लस दूसरे जगह से स्थान प्लस मध्य में उपस्थित लोग। अब मध्य कैसे निकालेंगे, आइए उसको समझिएगा। अगर रही बात मध्य की, तो आप मध्य में क्या करेंगे, मध्य बराबर होता है ए अथवा बी का परिवर्तित स्थान, ए अथवा बी का परिवर्तित स्थान माइनस ए अथवा बी का वास्तविक स्थान, वास्तविक स्थान माइनस माइनस वन। ये आपका फार्मूला है। ये क्या है आपका फार्मूला है, और इसको आप अपने कॉपी में अच्छे से नोट कर लीजिएगा, क्योंकि ये आपको याद रहना आपके माइंड में बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर याद नहीं रहेगा तो फिर क्वेश्चन को आप लगा नहीं पाएंगे। अगर याद नहीं रहेगा तो क्वेश्चन को आप लगा नहीं पाएंगे। क्या लिखा है भाई? कुल बराबर होता है एक जगह से स्थान प्लस दूसरे जगह से स्थान प्लस मध्य में उपस्थित लोग, ठीक है। अब मध्य बराबर क्या होता है? तो मध्य बराबर होता है ए अथवा बी का परिवर्तित स्थान माइनस ए अथवा बी का वास्तविक स्थान माइनस वन, ठीक है। तो इस तरह से आप इन चीजों को समझ लेंगे और लिख लेंगे अपने कॉपी में। अब देखिए इस पर सवाल कैसे बनता है, आइए उस सवाल को देखा जाए। इस पर सवाल कैसे बनता है, इस सवाल को देखा जाए, ठीक है। चलिए या इसको नोट कर लीजिए, फिर आपको हम सवाल लिखवाते हैं।
वैसे टाइम जो होगा तो बता दीजिएगा, बंद किए ठीक है ना, फिर भी ज़्यादा नहीं पढ़ाना, आधा घंटा चालीस मिनट चलना चाहिए। चलिए नोट हो गया होगा सबका। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन पर, क्वेश्चन लिखते हैं, उस क्वेश्चन का आंसर आपको निकालना सिखाते हैं। चलिए देखिए पहला क्वेश्चन क्या है। अगर पहले क्वेश्चन की बात की जाए, देखिए क्वेश्चन थोड़ा लेंदी जरूर होगा, लेकिन एक बार अगर आप सीख गए ना तो फिर इसको धराशायी कर देंगे आप बड़े आराम आराम से, कोई दिक्कत नहीं। आप सीखिए पहले चीजों को करना कैसे है। आप अगर करना सीख गए तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं होगी, बस सीखिए करना कैसे जाता है। चलिए देखिएगा क्वेश्चन क्या कहता है। एक पंक्ति में, एक पंक्ति में पंकज का स्थान प्रारंभ से, एक पंक्ति में पंकज का स्थान प्रारंभ से बाईसवां है, बाईसवां है। उसी पंक्ति में, उसी पंक्ति में संजय का स्थान, उसी पंक्ति में संजय का स्थान अंत से पंद्रहवां है। यदि दोनों अपना स्थान परिवर्तित कर लें, यदि दोनों अपना स्थान परिवर्तित कर लें तो परिवर्तन के बाद, तो परिवर्तन के बाद पंकज अब प्रारंभ से, पंकज अब प्रारंभ से तीसवें स्थान पर पहुंच जाएंगे, तीसवें स्थान पर पहुंच जाएंगे।
तो बताइए कि, तो बताइए कि। अब ये आपका क्वेश्चन था। इस क्वेश्चन में देखिए, इस क्वेश्चन के बाद आपसे पूछा क्या क्या जाता है उसको आपको बताना है। चलिए पहला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन तो बहुत बनेंगे लेकिन आइए आपको पहले समझाते हैं कि कैसे इसको लगाएंगे, ठीक है। चलिए आइए देखा जाए, पहला क्वेश्चन अगर दे दिया जाए आपके सामने, पहला क्वेश्चन दे दिया जाए कि पंकज और संजय के मध्य उपस्थित लोग, पंकज और संजय के मध्य उपस्थित लोग। दूसरा क्वेश्चन दे दिया जाए, परिवर्तन के बाद, परिवर्तन के बाद संजय का स्थान अंत से क्या होगा, अंत से क्या होगा। तीसरा क्वेश्चन है आपका, उस पंक्ति में कुल उपस्थित लोगों की संख्या, उपस्थित लोगों की संख्या, ये आपके सामने दिया हुआ है, ठीक है। अब चलिए आपके सामने यहां पर लिखा था कि कौन कैसे कैसे बैठा है, किसका क्या स्थान है, और उसके बाद आपके सामने यहां पर प्रश्न दे दिया। इस प्रश्न का आंसर आपको देना है। तो चलिए आपको हम बताते हैं। अब इस फिगर को ध्यान से देखिएगा, यहां पर क्या कहा है भाई कि पंकज प्रारंभ से बैठे हैं बारहवें बाईसवें स्थान पर, संजय अंत से बैठे हैं पंद्रहवें स्थान पर। यदि दोनों अपना स्थान परिवर्तित कर लें तो परिवर्तन के बाद पंकज अब प्रारंभ से तीसवें स्थान पर हैं। आइए चलिए इसका फिगर ड्रॉ करते हैं। चलिए ध्यान से देखिएगा, मान लीजिए आप लोग की एक पंक्ति है, क्या है, एक पंक्ति है, और इस पंक्ति में देखें तो इसको प्रारंभ कहा जाएगा और इसको क्या कहा जाएगा भाई, इसको अंत कहा जाएगा। अगर आपसे कह दिया जाए कि पंकज प्रारंभ से बैठे हैं किस नंबर पे, यहां पर पंकज बैठे हैं, ठीक, बाईसवें नंबर पे बैठे हैं। बात समझिए एकदम आराम आराम से, इस सवाल का आंसर एक बार अच्छे से आप समझ गए ना तो बड़े आराम से इस सवाल का आंसर निकालना जान जाएंगे। और संजय बैठे हैं, वो अंध से हैं, और यहां पे इनका नाम क्या है भाई? संजय। संजय बैठे हैं अंध से पंद्रहवें स्थान पर, ठीक है। अब कहा जाता है कि संजय और पंकज में इतनी अच्छी दोस्ती होती है कि दोनों लोग क्या करते हैं, अपना स्थान अदला बदली कर लेते हैं। संजय कहते हैं यार पंकज तुम मेरे स्थान पे आ जाओ, और पंकज कहते हैं कि ठीक है आप मेरे स्थान पे आ जाइए, हम लोग आइए एक दूसरा के स्थान अपना अदला बदली कर लें। चलिए, जैसे मान लीजिए अगर पंकज उठ के यहां जाते हैं और संजय उठ के यहां चले जाते हैं, ठीक है ना भाई, पंकज उठ के यहां चले गए, संजय यहां से यहां चले आए। जैसे ही पंकज उठ के यहां गए, अब पंकज का स्थान कितना हो गया? तीसवां हो गया। क्या हो गया भाई? तीसवां हो गया। तो हम लोग कहेंगे यार पंकज ये बताइए आपके बीच में कै लोग रहे होंगे? भाई कुछ लोग तो बैठे रहे होंगे, मुझे नहीं मालूम है। आइए जैसे अगर मैं आपसे पूछ दूं, जैसे आपसे मैं पूछ दूं कि बताइए 10 और 15 के बीच में कितनी संख्याएं होंगी, आपसे मैं पूछ दूं कि 10 और 15 के बीच में कितनी संख्याएं होंगी, तो आप लोग क्या करेंगे, आप लोग गिनेंगे कि भाई 10 और 15 के बीच में देखा जाए तो 5 संख्याएं होंगी। आपके मन में यही आएगा ना, लेकिन वो एकदम गलत है। वो क्या है? एकदम गलत है, क्योंकि 10 और 15 का अंतर 5 होता है। 10 और 15 के बीच में अगर संख्या गिनेंगे आप तो एक 11 होता है, 12 होता है, 13 होता है, 14 होता है। भाई 10 और 15 के बीच में देखिए तो यही चार संख्याएं होती है ना, लेकिन अगर 10 15 का अगर आप अंतर निकालेंगे तो अंतर कितना आएगा इसका? अंतर आएगा 5। तो 30 और 22 का जब अंतर निकालेंगे तो अंतर आएगा आपका कितना आएगा? 8। लेकिन पूछा इसके मध्य में कितने लोग हैं, आप कहेंगे मध्य में इसके जितना अंतर आया है उससे एक कम होंगे, क्योंकि आप याद करिए, याद करिए आप लोग, आपको भी हम लिखवाए थे कि मध्य बराबर क्या होता है, तो आपको पता होना चाहिए कि मध्य बराबर होता है परिवर्तित स्थान, चाहे पंकज चाहे संजय, एक लोग का देगा ना कि ए अथवा बी, या तो अगर ये ए है तो ये बी होगा, अगर ये बी है तो ये ए होगा। एक लोगों का देगा परिवर्तित स्थान, तो आप लिखेंगे पंकज का परिवर्तित स्थान माइनस पंकज का वास्तविक स्थान माइनस वन। बाईस में से अगर माइनस वन करेंगे तो क्या आएगा? माइनस तेईस, और तीस में से घटाएंगे माइनस तेईस को तो क्या आएगा? सात आएगा। क्या आएगा? सात आएगा। अगर आपको यकीन ना हो तो आइए चेक कर लें। बाईस के बाद तेईस आएगा, चौबीस आएगा, पच्चीस आएगा, छब्बीस आएगा, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, और तीसवें पे तो खुद बैठा है।
तो बताइए कै लोग हुए? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात। और मध्य निकालने का फार्मूला क्या होता है कि ए अथवा बी का परिवर्तित स्थान माइनस वास्तविक स्थान माइनस वन। ठीक है, तो आप निकाल लेंगे मध्य कैसे निकलता है। अब आप एक चीज और बताइए, तो पहले प्रश्न का आंसर क्या था कि मध्य में कितने लोग होंगे? आप बताएंगे कि मध्य में भाई सात लोग होंगे। देखिए क्वेश्चन में क्या लिखा था कि संजय और पंकज के मध्य में कै लोग होंगे, आप कहेंगे सात लोग होंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, यहां पर इसको मिटाई देते हैं जब वहां लिख दिए हैं तो। यहां पर पूछा है यदि संजय अपना स्थान परिवर्तित कर लें, अगर संजय यहां से उठकर यहां आएंगे तो बताइए जब यहां से यहां आएंगे तो सात लोगों को क्रॉस करके आठवें पे बैठेंगे ना भाई, यहां से यहां आएंगे सात लोगों को क्रॉस करके इस पर बैठेंगे, तो हम लोग क्या लिखेंगे, पंद्रह पहले से थे, सात लोगों को क्रॉस करके अगले वाले पर बैठेंगे, तो कितना हो जाएगा ये बताइए, कितना हो जाएगा ये, चौबीस हो जाएगा, सॉरी तेईस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, तेईस। देखिए गिन भी लेते हैं, पंद्रह पे था ही ये, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, और इस पर बैठेंगे ना तो क्या आएगा, तेईस। आप कहेंगे कि जब संजय अपना स्थान परिवर्तित करके जाएंगे तो पहुंचेंगे किस नंबर पे वो, तब वहां पहुंचेंगे, परिवर्तन के बाद संजय का स्थान हो जाएगा तेईसवां। ये बात समझ गए आप लोग, कोई दिक्कत तो नहीं किसी को? चलिए अब आखिरी क्वेश्चन क्या है भाई कि उस पंक्ति में उपस्थित कुल लोग कितने हैं भाई। उस पंक्ति में अगर देखा जाए, उस पंक्ति में अगर देखा जाए कुल कै लोग उपस्थित हैं, तो आप कहेंगे कुल बराबर क्या होता है, एक जगह से स्थान प्लस दूसरे जगह से स्थान प्लस मध्य में उपस्थित लोग। आइए सॉल्व करिए भाई। एक जगह से देखें तो बाईसवां था, दूसरे जगह से देखें तो पंद्रहवां था, पंद्रहवां था, और मध्य में देखा जाए तो मध्य में क्या लोग थे, सात लोग थे। इनको जोड़ दीजिए, बाईस और पंद्रह मिलकर कितना हो जाएगा, सैंतीस, सैंतीस और सात कितना हो जाएगा, उनतालीस। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका टोटल हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा आपका टोटल हो जाएगा। तो आप कहेंगे यहां पर कुल कै लोग उपस्थित हैं भाई, कुल उनतालीस लोग उपस्थित हैं। तो इस तरह से आपके सवाल का आंसर आपके सामने आ गया। लगाए किस तरह से थे देख लीजिए, आप लगाए थे इस तरह से आप क्वेश्चन को, कोई दिक्कत तो नहीं आएगी किसी को।
चलिए हो जाएगा सबका। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। आइए एक क्वेश्चन आपको और करवा दें, उसके बाद नेक्स्ट डे करवाएंगे। दूसरा टाइप का दूसरा क्वेश्चन है आपका। अगर क्वेश्चन दे दिया जाए कि एक पंक्ति में, एक पंक्ति में प्रिया का स्थान, एक पंक्ति में प्रिया का स्थान प्रारंभ से, प्रारंभ से तीसवां है, तीसवां है, उसी पंक्ति में, उसी पंक्ति में रोशनी का स्थान, उसी पंक्ति में रोशनी का स्थान अंत से चौदहवां है। यदि दोनों अपना स्थान परिवर्तित कर लें, यदि दोनों अपना स्थान, दोनों अपना स्थान परिवर्तित कर लें तो परिवर्तन के बाद, तो परिवर्तन के बाद प्रिया का स्थान प्रारंभ से, परिवर्तन के बाद प्रिया का स्थान प्रारंभ से अब तिरालीसवां हो जाता है। तो बताइए कि, ये एक प्रश्न है आपका, तो बताइए कि, अब आपको बताना क्या है इसके बारे में ध्यान से देखिएगा। पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन और तीसरा क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन पर्याप्त है आपके लिए, क्योंकि जगह भी तो देखना है, हर चीज को देखना है हमें। देखिए जगह भी होना चाहिए, जगह नहीं रहेगा तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे। जगह देख कर ही काम किया जाता है ना। जगह आपका तीन है तो फिर जगह कम है तो तीन ही सवाल लिखिएगा, जगह होता तो और सवाल बढ़ा देते इसमें, बनाना तो अपने मन से ही है, क्या करेंगे आप। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि प्रिया और रोशनी के मध्य में कितने लोग उपस्थित हैं, आप बताइए। प्रिया और रोशनी के मध्य में, रोशनी के मध्य उपस्थित लोगों की संख्या, उपस्थित लोगों की संख्या, ये आपका पहला सवाल है। ठीक है, प्रिया और रोशनी के मध्य उपस्थित लोगों की संख्या। दूसरा क्वेश्चन है, यदि रोशनी अपना स्थान परिवर्तित करके प्रिया के स्थान पर आ जाएं, आपसे पूछ दिया जाए रोशनी अपना स्थान परिवर्तित करके प्रिया के स्थान पर, प्रिया के स्थान पर आए तो क्या होगा। अगला क्वेश्चन है आपका, कुल उस पंक्ति में उपस्थित लोगों की संख्या, कुल उपस्थित लोगों की संख्या, ये आपका सवाल है। देखिए एक पंक्ति था बड़ा सा, उस पंक्ति में देखिए सबके बारे में मुझे नॉलेज नहीं है। एक प्रिया नाम की लड़की है और एक रोशनी नाम की लड़की है, उसके बारे में मुझे नॉलेज है। कह रहा है कि उस पंक्ति में देखा जाए भाई तो प्रिया प्रारंभ से किस नंबर पे है, प्रिया प्रारंभ से तीसवें नंबर पे है, और उसी पंक्ति में रोशनी अंत से चौदहवें नंबर पे है। और कहा जाता है कि रोशनी और प्रिया में इतनी अच्छी दोस्ती होती है कि दोनों लोग क्या करते हैं कि भाई ऐसा है, रोशनी कहती है प्रिया तुम मेरे स्थान पे आके बैठ जाओ और मैं तुम्हारे स्थान पे आके बैठ जाऊं। ऐसा कहते हैं लोग कि अपना स्थान क्या कर लें, अदला बदली कर लें। तो परिवर्तन जब हो जाता है तो लिखा है परिवर्तन के बाद प्रिया का स्थान प्रारंभ से अब तिरालीसवां हो जाता है। ठीक है, तो इसके बाद तीन क्वेश्चन आपके सामने लिखे हैं कि प्रिया और रोशनी के मध्य में कितने लोग होंगे, रोशनी अपना स्थान परिवर्तन कर ले तो अब उसका स्थान क्या होगा, या उस पंक्ति में कुल उपस्थित लोगों की संख्या क्या होगी। तमाम तरह के सवाल आपके सामने आए हैं। आइए इस क्वेश्चन का आंसर देते हैं। सबसे पहले क्या बनाएंगे भाई, एक पंक्ति बनाएंगे और यहां लिखेंगे कि ये आपका प्रारंभ है, ये क्या है आपका प्रारंभ है, और ये आपका क्या है, अंत है। चलिए अब देखिएगा, यहां पर देखा जाए तो यहां पर कौन बैठा है, प्रिया बैठी है, और यहां देखा जाए तो कौन बैठा है, रोशनी बैठी। ठीक है, अब देखिएगा कह रहा है रोशनी का स्थान प्रारंभ से कितना है भाई, रोशनी का स्थान अगर देखा जाए तो प्रारंभ से तीसवां है। यहां पर रोशनी किस नंबर पे है, तीसवें नंबर पर है। और अगर प्रिया की बात, सॉरी प्रिया तीसरे नंबर पे है, रोशनी चौदहवें नंबर पे है। और इसके बाद देखिए अगर दोनों अपना स्थान अदला बदली कर लें तो प्रारंभ से प्रिया का स्थान कितना हो जाता है, तिरालीसवां हो जाता है। ये उठ के यहां चली जाए और ये उठ के यहां चली जाए, सॉरी गलत हो गया, ये उठ के यहां चली आई। तो जब यहां से यहां जाती हैं तो प्रिया अब किस नंबर पे हो जाएंगी? प्रिया अब हो जाएंगी चालीसवें नंबर। एक बात बताइएगा, आपको पता होना चाहिए कि मध्य बराबर क्या होता है, परिवर्तित स्थान माइनस वास्तविक स्थान माइनस वन। तो 40 में से 30 घटाएंगे तो 10 आएगा, 10 में से एक कम करेंगे तो क्या आएगा, 9 आएगा। अब सोचिए, पूछा है, पहला क्वेश्चन का आंसर हो गया आपका। और दूसरा पूछा है परिवर्तन के बाद रोशनी का स्थान, आप क्या लिखेंगे, परिवर्तन के बाद रोशनी का स्थान, रोशनी का स्थान। भाई रोशनी पहले चौदहवें नंबर पे थी, नौ लोगों को क्रॉस करके आ रही है, तो आप कहेंगे सर पहले चौदहवें पे थी, नौ लोगों को क्रॉस करके अगले पे बैठी है ना, तो नौ एक दस, टोटल क्या हो जाएगा आपका, चौबीसवां हो जाएगा। कितना हो जाएगा भाई, चौबीसवां हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन पूछा जाए, कुल बराबर क्या होता है, कुल बराबर होता है एक जगह से स्थान, एक जगह से स्थान प्लस दूसरे जगह से स्थान प्लस मध्य में उपस्थित लोग। भाई एक जगह से स्थान कितना था पहले, तीस था, दूसरे जगह से स्थान देखा जाए तो कितना था, चौदह था, और मध्य निकाला गया तो क्या आया, नौ आया। सबको जोड़ दीजिए आप लोग, जोड़ के बताइए क्या आएगा, तीस और देखा जाए चौदह कितना हो जाएगा, चौवालीस, और चौवालीस में जोड़ा जाए नौ तो कितना हो जाएगा, तिरपन हो जाएगा। तो उस पंक्ति में टोटल 53 लोग होंगे, उस पंक्ति में टोटल 53 लोग होंगे। ठीक है, तो चलिए इस क्वेश्चन को आप अच्छे से लगाइएगा, समझिएगा, जो नियम लिखवाया गया है, जो टाइप लिखवाया, टाइप वन टाइप टू पर विशेष ध्यान दीजिएगा। इस टाइप में एक दो क्वेश्चन आपको हम और करा देंगे, कराने के बाद फिर अगले दिन से आपका फिर टाइप चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो पढ़ाई को आप इसी कड़ी में बरकरार रखिएगा। तब तक सभी को धन्यवाद।